दोस्तों, आज आपके साथ एक ऐसी मैजिकल रेमेडी शेयर कर रही हूँ जिसके एक बार के यूज़ से ही इंस्टेंट रिजल्ट मिलेगा आपको। कैसे यूज़ करना है, किन किन चीज़ों की ज़रूरत है, चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर लेना है Ponds Powder. जी हाँ दोस्तों, आपको यही पाउडर लेना है यहाँ पर। यह मिलाकर यदि आप चेहरे पर लगाएंगे ना दोस्तों, इसमें क्या मिलाना है आगे बता रही हूँ मैं आपको। आप यदि इसे लगाते हैं तो आपका चेहरा किसी सेलिब्रिटी के जैसा ही लगेगा, इस चांद के जैसा खूबसूरत आपका चेहरा हो जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर दोस्तों मैंने लिया है Ponds Powder लिया है, एक चम्मच आपको यहाँ पर लेना है, हम सभी के घर पर होता है और आप इसे ज़रूर ट्राई करें दोस्तों। आपके चेहरे पर जो निखार आएगा ना, आप खुश हो जाएंगे, चेहरे के दाग धब्बे दूर होंगे और साथ ही साथ दोस्तों मुहासे एक्ने की समस्या भी दूर होगी, क्योंकि इस रेमेडी में हम जो दूसरी चीज़ इस्तेमाल करने वाले हैं दोस्तों, वह हमारे चेहरे से एक्सेस ऑयल को रिमूव करेगी, चेहरे को टाइट करेगी, स्किन में कसाव आएगा, जिससे कि लंबे समय तक उम्र का पता ही नहीं चलेगा। सप्ताह में कम से कम दो से तीन बार आपको इस रेमेडी को अपने चेहरे पर लगाना है। तो वो दूसरी आसान सी चीज़ है मैदा। हम सबके घर पर होता है मैदा। यदि आपके पास इस समय मैदा नहीं है, आप यहाँ पर गेहूं का आटा ले सकते हैं, आप यहाँ पर बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, परंतु मैदा है तो ज़रूर लें। मैदा भी हमारी त्वचा में कसाव लाता है, हमारी स्किन को टाइट करता है, हमारे स्किन में से एक्स्ट्रा ऑयल को निकालता है, हमारे स्किन को ऑयली होने से बचाता है, जिससे कि पिंपल्स और एक्ने की जो समस्या है वो बहुत हद तक के दूर होती है। तो इस रेमेडी से आपका चेहरा बिल्कुल चांद के जैसा चमकता दमकता सा लगेगा दोस्तों। अपने चेहरे का, अपने स्किन का, अपने बालों का हमें ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। हमारे चेहरे पर यदि बहुत ज़्यादा फोड़े फुंसी होते हैं, पिंपल्स एक्ने की समस्या होती है, तो दिखने में भी अच्छा नहीं लगता, हमारा खुद का कॉन्फिडेंस कम होने लग जाता है। तो इस रेमेडी को आप लोग ज़रूर बनाएं। मैदा, पाउडर, ये दोनों चीज़ें तो होंगी ही आपके घर पर। केवल तीन चीज़ों से हम इस रेमेडी को बनाने वाले हैं। तो मैदा और Ponds Powder दोनों को मैंने अच्छी तरह से आपस में मिक्स कर दिया है। तीसरी चीज़ जो कि अब आपको इसमें डालना है दोस्तों, वो है लेमन जूस, नींबू का रस। एक नेचुरल ब्लीच का काम करता है लेमन जूस। हमारे स्किन में गोरापन आता है, हमारे चेहरे को के जो दाग धब्बे होते हैं उसे हटाता है, जो हमारे स्किन में जो टैनिंग हो जाती है उसे भी रिमूव करता है लेमन जूस। हमारे स्किन में जो फाइन लाइंस आ जाती हैं, झुर्रियों की जो परेशानी है, साथ ही साथ पिगमेंटेशन को दूर करने के लिए लेमन जूस बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। हमारे चेहरे पर जो झाइयाँ आ जाती हैं, काले काले पैचेस पड़ जाते हैं एक उम्र के बाद, या फिर आजकल तो कम उम्र में भी सन रेज के कारण ये चीज़ें होने लगी हैं, तो उन्हें भी दूर करता है लेमन जूस। सन की अल्ट्रावायलेट रेज के जो हानिकारक प्रभाव हैं उससे भी बचाएगी ये रेमेडी आपको। तो लेमन जूस आपको यहाँ पर लेना है, एक बड़ा चम्मच लेमन जूस लेना है। तो मैंने इसमें इतना डाला है, बीजों को अलग कर दें और वापस फिर से इसमें डाल दें। छोटी चम्मच है।
तो दो चम्मच डाल रही हूँ। अगर आप टेबल स्पून ले रहे हैं तो वन टेबल स्पून लें, छोटी स्पून है तो दो चम्मच लें। तो लेमन जूस डालना है, तीनों चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से आपको मिक्स करना है। दोस्तों, आप देखेंगे कि आपका चेहरे में इतनी अच्छी ब्राइटनेस आएगी कि आप खुश हो जाएँगे। ओपन पोर की जो परेशानी है वह दूर होगी, चेहरे से गंदगी को दूर करेगी ये रेमेडी। अगली चीज़ जो कि हम यहाँ इस्तेमाल करने वाले हैं वह है रोज़ वाटर, गुलाब जल। गुलाब जल भी ज़्यादातर होता है और हमारे स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। नहीं भी है तो आप लोग खरीद ले आएँ, गुलाब जल बहुत फ़ायदेमंद होता है। खासकर अब तो गर्मी का मौसम आ रहा है, हमारे चेहरे पर हमारी स्किन में ताजगी लाता है, हमारी स्किन को सॉफ्ट बनाता है और बहुत पुराने समय से ही गुलाब जल का इस्तेमाल किया आता जा रहा है और हमारे स्किन को नमी देता है, स्किन को हाइड्रेट करता है। गुलाब जल का रेगुलर इस्तेमाल करने से हमारी स्किन अच्छी रहती है और साथ ही साथ गुलाब जल की खुशबू सभी को बहुत पसंद होती है। हमारे मस्तिष्क को शांति मिलती है गुलाब जल की खुशबू से। तो बहुत से अच्छी चीज़ें भी हैं इसमें, इसलिए आप ज़रूर मिलाएं इसमें गुलाब जल। नहीं है आपके पास तो आप यहाँ पर सादा पानी भी डाल सकते हैं, परंतु ये तीनों चीज़ें ज़रूर लेना है आपको। तो आप देख सकते हैं मैंने गुलाब जल अंदाज से मिलाया है, इसमें एक बड़ा चम्मच करीब डाला है। अगर कम लगता है ये पेस्ट आपको गाढ़ा लगता है तो थोड़ा सा गुलाब जल और डाल दें। यदि ये पेस्ट पतला लग रहा है दोस्तों तो फिर गुलाब जल डालने की ज़रूरत नहीं है आपको, आप थोड़ा सा Ponds Powder और भी ऐड कर सकते हैं। चेहरे पर इतना अच्छा गोरापन आएगा। मेरे कहने से एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें, कोई ख़ास सामान नहीं चाहिए। और इसे अब आपको अपने पूरे चेहरे पर लगाना, अपनी गर्दन पर लगाना है और कम से कम 10 मिनट तक इस पैक को आपको अपने चेहरे पर लगे रहने देना है। 10 मिनट में आप देखेंगे दोस्तों, चेहरे का जो भी एक्सेस ऑयल होगा, आपके चेहरे में जो गंदगी होगी, पसीने गंदगी के कारण जो परेशानी होगी, मुहासे एक्ने की जो परेशानी है, बिल्कुल ही दूर होगी दोस्तों। क्योंकि ये एक ऐसी रेमेडी है, आप एक बार ट्राई करेंगे ना आपको इसका रिजल्ट दिखेगा। तो आप सप्ताह में दो बार तीन बार भी इस रेमेडी का ज़रूर इस्तेमाल करें। वैसे तो हमें रोज़ अपने स्किन की केयर करना चाहिए। रोज़ यदि आप कहेंगे हमारे पास टाइम नहीं है तो एक दिन छोड़कर भी आप कर सकते हैं इसे, बहुत अच्छा है। आप अपनी उंगलियों की सहायता से लगा सकते हैं, आप चाहे तो ब्रश की मदद से भी इस फेस पैक को अपने पूरे चेहरे पर लगाएं। 10 मिनट लगा रहने दें। 10 मिनट के बाद आप अपने चेहरे को धो सकते हैं, वॉश कर सकते हैं और पहले बार के इस्तेमाल से ही आप पाएंगे बेहतरीन रिजल्ट। ऐसी कमाल की रेमेडी है दोस्तों जो कि आपको खुश कर देगी कि इतना अच्छा हमारा चेहरा हो गया। शायद आपने इस रेमेडी को पहले ट्राई नहीं किया होगा, मेरे कहने से एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो इस तरह से पूरे चेहरे पर आपको लगाना है और चेहरे पर लगा कर रखना। अभी मैंने सिर्फ आपको हाथों पर ही इसे अप्लाई करके दिखाया है, कोई भी साइड इफ़ेक्ट वाली चीज़ नहीं है दोस्तों। ये तीनों चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, आप इसे ज़रूर लगाएं और बहुत बढ़िया आपको रिजल्ट मिलेगा।
और 10 मिनट के बाद आपको हल्के हाथों से मसाज करते हुए इसे निकालना है। किसी भी फेस पैक को हमें बहुत ज़्यादा कभी भी ड्राई नहीं करना चाहिए। यदि हम लोग बहुत ज़्यादा ड्राई कर लेते हैं ना दोस्तों, तो हमारे स्किन में रिंकल्स आ जाते हैं। इसलिए 10 मिनट के बाद ही धो लें। अब तो गर्मी का मौसम है, 10 मिनट काफ़ी होते हैं। इस तरह से जब इसमें नमी रहे तभी आपको हल्के हाथों से मसाज करके इसे इस तरह से निकालना है। उसके बाद आप साफ पानी से चेहरे को धो सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। साथ ही साथ मेरे चैनल Tips Theatre को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप देख सकते हैं मैंने आपको हाथों में लगाकर दिखाया, धोया। मेरे हाथों की स्किन बहुत ही अच्छी साफ़ हो गई है और स्किन में बहुत अच्छा ग्लो आ गया है। तो इसी तरह से आपको अपने चेहरे पर भी लगाना है। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और रेमेडी को ट्राई।